Ram Ram दोस्तों, ये वीडियो का पार्ट 1 है। आज हम इस वीडियो में सीखेंगे घर से एयरपोर्ट तक पहुंचने की पूरी कार्रवाई। तो अभी सबसे फर्स्ट में हमें घर से चलने से पहले सबसे पहले अपनी टिकट देखनी है। तो अभी चलो टिकट को देखते हैं। तो टिकट है मेरी दिल्ली टू श्रीनगर, जैसे आप देख पा रहे हो। PNR number हमारा ये G80ZRX। उसके बाद हमारी फ़्लाइट है एयर एशिया 712, दिल्ली से जा रहे हैं हम श्रीनगर, 1 घंटे 25 मिनट ले रहा है। उसके बाद ट्यूसडे मतलब मंगलवार को 9 मई को मेरी फ़्लाइट है, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल टर्मिनल 3 से है। तो सबसे पहले घर से निकलने से पहले हमें एयरपोर्ट पर 2 घंटे पहले पहुंचना होता है। तो एयरपोर्ट पर जैसे ही पहुंचने के बाद सबसे फर्स्ट में हमको अपनी एयरलाइंस देखनी होती है। एयरलाइंस जैसे A to E तक होता है, तो सबसे फर्स्ट में LED लगी होगी टर्मिनल 3 पे जैसे गेट पे पहुंचोगे। और आपका डॉक्यूमेंट में आधार कार्ड भी मांगेगा, तो आधार कार्ड भी निकाल के रखना है। और फ़ोन में या अपने वैसे निकलवा रखे तो टिकट वैसे भी निकलवा सकते हो, जैसे जो आप देख रहे हो इस मोबाइल में। तो अभी फिर उसके बाद जैसे आपको पता चलेगा कि हाँ मेरी जैसे D पे A B C D जितनी भी है, जिस पर भी है, तो मेरी D पर थी, तो मैंने सबसे पहले D पर पहुंचा। मैं D पर पहुंचने से पहले आपकी इस टिकट का ये QR code scan करेगा, आपका आधार कार्ड में नाम देखेगा। उसके बाद चलो अभी मैं वीडियो में दिखाता हूँ आपको। जैसे मैंने आपको बताया था, अभी आपको मैं दिखा रहा हूँ। जैसे A to E तक बताया था, तो आपको सबसे पहले मैंने E दिखाया। उसके बाद मेरी एयरलाइंस D थी, इसलिए मैं D पर जाऊंगा। D वाला काउंटर है एयर एशिया का न्यू दिल्ली में, तो इसलिए मेरी फ़्लाइट थी एयर एशिया, तो मैं D पर गया। D से मैंने जो मैम वहाँ पे बैठी हुई है, अभी आपको दिखेंगी थोड़ी देर में, तो वो क्या कर रही है, हमको बोर्डिंग पास दे रही है और जो हमारा लगेज है उस पर टिकट चिपका के उसको जमा कर रहे हैं। यहाँ से मैं मैम से बोर्डिंग पास लूँगा, उसमें मेरा गेट नंबर होगा, सीट नंबर होगा, और उसमें देखो जैसे आप देख पा रहे हो यहाँ पर लगेज में इन्होंने टिकट चिपकाई, वो यहाँ से लगेज आपका जमा हो जाएगा। डायरेक्ट जहाँ आप लैंड करोगे वहाँ पे आपको मिल जाएगा। बाकी आपका लगेज नंबर आपकी टिकट पे होगा, जो इन्होंने बोर्डिंग पास दिया उस पर ही होगा। यहाँ से जैसे ही बोर्डिंग पास ले ले तो उसके बाद ये हैंड बैग की चेकिंग हो रही है। जैसे आपका मोबाइल, चार्जर, पावर बैंक जो भी है, बेल्ट भी है, इस टोकरी में रखो, वो चेक होके आगे जाएगा। आपकी भी चेकिंग होगी।
हैंडबैग चेक कराने के बाद
तो आपको ये LED मिलेगी, इस पर आपका फ्लाइट नंबर जो जैसे 712 था वो चेक करके इस पर गेट नंबर देखना है आपको, फिर उसी पर देखते देखते चले जाना है। अभी मैं आपको गेट नंबर के एरो दिखाऊंगा, जिसकी मदद से आप अपने गेट पर पहुंच सकते हो, वेटिंग एरिया में जाके अपनी फ़्लाइट का वेट कर सकते हो। जैसे मेरा फ़्लाइट नंबर था 45, तो देखो मैं कैसे पहुंचता हूं।
हाँ तो भाई पहली बार फ्लाइट में जा रहा हूँ, देखो भाई क्या होगा। वैसे देखा जाए तो साला कोई बड़ी बात नहीं है, पर ऐसे ही है जैसे जो नहीं आया है साला ऐसे ही लगता है। कोई नहीं, मज़े करो, बाय बाय।
तो जैसे इधर राइट साइड में 46 है तो लेफ़्ट साइड में 45 है, जहाँ पे मैं बैठा हूँ। चलो तो।
जैसे मैं अभी आके वेटिंग एरिया में बैठा हूँ तो यहाँ से कई फ्लाइट दिख रही हैं हमें खड़ी हुई वहाँ पे। जैसे अभी स्पाइस जेट का भी है, इंडिगो भी है, तो जितना मुझसे कवर हुआ मैंने दिखाया है।
देखो भाई आज आए भाई फ्लाइट में सफ़र कर हुए, देखो अजीब तो लग रहा हो थोड़ा, पर ये है कि कुल मिला के सीख जाएंगे, पहली बार सफ़र कर रहे हैं तो ठीक है भाई।
अभी जो आप पीछे देख रहे हो ये वेटिंग एरिया है जहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ आपको। अभी यहाँ से हम चलते हैं फ़्लाइट के अंदर, तो अभी रास्ते में मैं आपको वीडियो दिखाऊंगा, देखते रहना। जैसे अभी हम इस रास्ते से फ़्लाइट के गेट पर पहुँचेंगे भी, ये देखते रहना। जैसे गेट आ जाएगा लास्ट में आपको दिख जाएगा। हाँ तो दोस्तों फाइनली हम गेट पर आ गए हैं। अभी अंदर जाने के बाद मैं आपको अपनी सीट कैसे पहचाना है उसके बारे में बताऊंगा। तो एक साइड में ABC और दूसरी साइड में DEF है। तो आपका टिकट नंबर है मान के चलो 12, तो 12 A B C D E F जो भी है, जैसे अभी आप देख पा रहे हो 14 नंबर है, तो DEF तो मेरे अभी जो मैं आपको दिखा रहा हूँ इसके जस्ट पीछे की तरफ है ABC। तो ऐसे आप अपनी सीट का। हाँ तो दोस्तों अभी मैं अपनी फ़्लाइट में बैठ चुका हूँ। तो अभी जो नेक्स्ट पार्ट आएगा उसमें देखना टेक ऑफ से लेके लैंड होने के पूरा सीन, आपको बहुत तगड़े तगड़े व्यू दिखाऊंगा। जितने भी व्यू आए थे बहुत मस्त मस्त व्यू आए थे।
जो फर्स्ट टाइम सफ़र कर रहा है तो अपनी भाई सफ़र।
चलिए अब वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। सफ़र का आनंद उठाओ, मस्त मज़े करो, फ्लाइट से बढ़िया वीडियो बनाओ जैसे मैंने बनाई है, जिससे दूसरे भाई को भी जानकारी मिले। चलो ठीक है भाई, राम राम सभी को।